सहस्त्रधारा की इस नदी को देखिए, इसके रौद्र रूप को देखिए और उत्तराखंड में बरप रही तबाही को देखने की भी बेहद ज़रूरत है, क्योंकि जिस तरीके से लगातार बादल फोड़ तबाही देखने को मिल रही है वो बेहद डराने वाली है। हम इस समय उत्तराखंड के देहरादून में सहस्त्रधारा नदी पर खड़े हैं, जहां पर अभी दो दिन पहले ही इस नदी के विकराल रूप को देखने को मिला था, जहां पर घर नेस्तनाबूत हो गए थे, पूरी तरह से बर्बादी का मंजर लोगों को देखने को मिला था। और आज एक मंजर फिर से प्रदेश के सीमांत क्षेत्र पिथौरागढ़ में देखने को मिला है, जहां पर धारचूला के जुम्मा गांव में जबरदस्त बादल फोड़ तबाही देखने को मिली। जुम्मा गांव में जिस तरीके से क्लाउड बस देखने को मिला वो अपने आप में बेहद डराने वाला है, क्योंकि जिस तरीके से पानी लोगों के घरों के अंदर आ गया, लोगों की गाड़ियां तहस नहस हो गईं, सात से ज्यादा लोगों के मरने की खबर सामने आई, बीस से ज्यादा लोगों के मिसिंग होने की सूचना ही वो बेहद डराने वाली है। कहीं ना कहीं ये परेशानी उत्तराखंड में एक प्रश्न चिन्ह भी उठाती है, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले यहाँ पर हाईवे के ऊपर बने एक पुल को टूटते हुए भी, बिखरते हुए भी सबने देखा। हमने दिखाया कि किस तरीके से गाड़ियां उस पुल के बीचों बीच फंस गई थी, पूरी तरह से नेस्तनाबूत हो गई थी। उसका कारण खनन को बताया गया, क्योंकि इलीगल माइनिंग का गोरख धंधा जिस तरीके से उत्तराखंड पर हावी है, वो कहीं ना कहीं उत्तराखंड में बने नेशनल हाईवेज के पुलों के लिए भी बदस्तूर एक बड़ा खतरा बनता चला जा रहा है। बारिश का आलम ऐसा है कि अगर हम गढ़वाल की बात करें तो गढ़वाल में चारों तरफ मानो चित्कार सी मची है। चमोली में लगातार बारिश ने सड़कों को बेहाल कर दिया है, तोड़ दिया है, हाईवे सारे पूरी तरह से नष्ट हो चुके हैं। वहीं कुमाऊं में जिस तरीके से बादल टूटने की, फटने की घटनाएं सामने आ रही हैं, वो बेहद डरावना है, बेहद डराने वाला है। बागेश्वर में भी यही हाल देखने को मिला, क्योंकि जिस तरीके से कपकोट में भारी बारिश ने पूरे एरिया को बुरी तरह से तहस नहस कर दिया, वो बेहद डराने वाला है। गौर करने वाली बात यह है कि ये वही कपकोट है जहां पर पंद्रह से ज्यादा बच्चे बादल फटने की घटना की वजह से जमींदोज हो गए थे। घटना पुरानी है, लेकिन डर लगता है ऐसी घटनाओं से जो आमतौर पर उत्तराखंड के लिए अब बिल्कुल एक आम बात सी होती चली जा रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं इसमें कमी हमारी है, सरकार की है और मैन मेड डिजास्टर के तौर पर जाने जाने वाले उस सिस्टम की है जिसकी वजह से ये घटनाएं सामने लगातार आ रही हैं। क्योंकि ऐसा मंजर पहले देखने को नहीं मिलता था, क्योंकि पहले लोग तबाही के इस मंजर को दावत नहीं देते थे। अगर हम देहरादून से 50 किलोमीटर दूर विकासनगर की बात करें तो तबाही का मंजर वहां भी देखने को मिला, जहां पर नए नए घरौंदे बिखर गए, टूट गए। एक बच्चे को किसी तरह से बचाया गया जो उस मिट्टी के अंदर दफन था, उसे किसी तरह से एसडीआरएफ के सर्च ऑपरेशंस के दौरान बचाया गया, लेकिन एक बच्चा वहां अभी भी मिसिंग है। गाड़ियों की हालत, घरों की हालत वहां भी बेहद खराब है। प्रश्न चिन्ह है अब एक ऊपर, और वो है उत्तराखंड सरकार के ऊपर, क्योंकि सरकार को अब चाहिए कि जरूरी है जल्द से जल्द एक अच्छा कदम उठाने की, ताकि इलीगल माइनिंग्स को रोका जा सके, जिसकी वजह से जो नदियां हैं उनका रुख न बदले और नदियां घरों की तरफ, आशियानों की तरफ अपना रुख न करें। कैमरामैन प्रवेश राणा के साथ दिलीप सिंह राठौड़, Sahasradhara, Aaj Tak.